इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। प्रसाद खाते ही 300 श्रद्धालुओं को लेकर बेहद बुरी खबर, बुरी तरह से चीख पुकार मच गई। अब एक इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकलकर सामने आ रही है, जहां पर प्रसाद खाने के बाद 300 से ज़्यादा लोगों को लेकर अभी की इस वक्त की बेहद बुरी खबर है। अस्पताल ले जा रहे तक का भी टाइम नहीं मिला। 20 साथियों वहीं पर ही लगातार एक डोरी लगाकर बोतलें चढ़ानी शुरू कर दी, ट्रीटमेंट लगाना शुरू कर दिया। इस वक्त की बड़ी खबर, महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में एक धार्मिक कार्यक्रम में प्रसाद खाने के दौरान 300 से ज़्यादा लोग अचानक बीमार पड़ गए। इनमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। मामला और वीडियो सामने आने के बाद में इसमें दिख रहा है कि एक अस्पताल के बाहर सड़क पर कई मरीजों का इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि सलाइन की बोतलों पेड़ों से बंधी रस्सियों से बता दें कि लटकाई गई है। जिला कलेक्टर किरण पाटली ने न्यूज एजेंसी पीटीआई को बताया कि यह घटना मंगलवार की है। सोमथाना गांव में हरिनाम नाम का साप्ताहिक धार्मिक आयोजन हुआ था। मंगलवार की रात 10 बजे सोमथाना के खापरखेड़ गांव में करीब 500 श्रद्धालु प्रसाद लेने के लिए मंदिर में आए। प्रसाद खाने के बाद उन्हें पेट दर्द, उल्टी की शिकायत हुई। बीमार पड़े लोगों को बीबी गांव के एक अस्पताल में ले जाया गया, जहां बेड की कमी देखते हुए पचहत्तर मरीजों का इलाज अस्पताल के बाहर सड़क पर करना पड़ा। पेड़ों से बांधी गई रस्सियों पर सलाइन की बोतलें लगाई गई।